फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे रशियन प्ले राइट और short story writer Anton Chekhov की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है The Beggar. फ्रेंड्स, Beggar का मतलब आप सभी जानते ही होंगे, Beggar का मतलब होता है भिखारी। तो ये जो स्टोरी है ये एक Beggar के अराउंड है, कैसे उसकी लाइफ में धीरे धीरे चेंजेस आते हैं, एक तरह से कह सकते हैं एक फ़िज़िकल और स्पिरिचुअल दोनों ही तरह का ट्रांसफॉर्मेशन आता है और वो एक अल्कोहलिक Beggar से एक अच्छा डिसेंट ह्यूमन बीइंग बन जाता है, जिसकी एक अच्छी लाइफ हो जाती है। इस बारे में ये पूरी शॉर्ट स्टोरी है। साथ ही इस शॉर्ट स्टोरी को 1887 में पब्लिश किया गया था और ये फिक्शन जीना से बिलोंग करती है। बहुत ही पॉपुलर रही है ये शॉर्ट स्टोरी, हम आगे इसे पढ़ेंगे तो और बेहतर तरीके से समझेंगे। फ्रेंड्स, Anton Chekhov का जन्म हुआ था 29 जनवरी 1860 में और उनकी डेथ हुई थी 15 जुलाई 1904 में। वो एक रशियन प्ले राइट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और साथ ही वो अपने समय के बेस्ट शॉर्ट स्टोरी राइटर माने जाते हैं। यहाँ तक कि हिस्ट्री में उन्हें one of the greatest writers of short fiction भी माना जाता है। उनकी फेमस वर्क्स में three sisters, uncle Vanya, the cherry orchard ये सभी शामिल हैं। हमने पहले उनकी एक प्ले को डिस्कस किया था, द मैरिज प्रपोजल। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब इस शॉर्ट स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की शुरुआत में हमें एक भिखारी के वर्ड्स सबसे पहले दिखाई देते हैं और वो भिखारी क्या कर रहा है, वो भीख मांग रहा है। वो कहता है कि काइंड सर प्लीज़ मुझ जैसे गरीब इंसान पर थोड़ा ध्यान दे दीजिए, मैंने पिछले तीन दिनों से कुछ नहीं खाया है, थोड़े से मुझे पैसे दे दीजिए ताकि मैं अपनी रात को रहने के लिए कोई जगह ढूंढ सकूं। मैं आपसे सच कहता हूँ, मैं एक समय में एक विलेज में स्कूल हेडमास्टर था और बहुत पैसे कमाया करता था, लेकिन जो मेरे साथी थे उन्होंने मेरे खिलाफ बहुत सारी साजिश की और इस कारण से मेरी जॉब चली गई है। मैं आपसे सच कह रहा हूँ, मुझे फंसाया गया है, प्लीज़ मेरी थोड़ी मदद कर दीजिए। इस तरह से एक भिखारी की आवाज़ आ रही थी। अब ये भिखारी जिसे एड्रेस कर रहा था वो एक लॉयर था और उसका नाम था स्क्वार्टसोव। ये जो स्क्वार्टसोव था इसने उस भिखारी को देखा, उसकी ड्रेसिंग को देखी, उसके चेहरे को देखा और उसे लगा कि उसने पहले इस भिखारी को कहीं देखा है। उधर वो जो भिखारी था, जो Beggar था, वो अपनी बात कंटिन्यू किए जा रहा था कि मैंने बहुत लंबी जर्नी की है, मेरे पास रहने को जगह नहीं है, मैं बहुत प्रतिष्ठित ज़िंदगी पहले जीता था, मेरी मदद करिए। इस तरह से वो बड़बड़ा ही रहा था कि तभी ये जो है, उसने उस भिखारी को देखा और कहा कि मेरी बात सुनो पहले, मैंने तुम्हें आज से दो दिन पहले सैडवो स्ट्रीट में देखा था और वहाँ भी तुम मुझे मिले थे यूँ ही भीख मांगते हुए, लेकिन तब तुमने ये नहीं कहा था कि तुम एक विलेज स्कूल मास्टर हो, बल्कि तुमने ये कहा था कि तुम एक स्टूडेंट हो, एक स्कूल में पढ़ते थे और वहाँ से तुम्हें निकाल दिया गया है। तुम्हें याद आया? अब भिखारी को डर लग गया कि ये क्या हुआ, किसी ने मुझे कैसे पहचान लिया। तो वो इस बात से मना करने लगा, कहने लगा कि नहीं नहीं, मैं वो नहीं हूँ, मैं तो एक स्कूल का हेडमास्टर था, मैं सच कह रहा हूँ और आप चाहें तो मैं आपको सारे पेपर्स भी दिखा सकता हूँ। लेकिन ये जो स्क्वार्ट्सोव था ये इस भिखारी को पहचान चुका था और इसने उसे डांटा और कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती है, एक तो तुम भीख मांगते हो, ऊपर से झूठ कहते हो और ना जाने कितने टीचर्स को यूं ही बेइज्जत कर रहे हो अपने इस झूठ में। मैं समझ गया हूँ कि ना तुम कोई विलेज हेडमास्टर हो और ना ही कोई स्टूडेंट हो, तुम बस झूठे हो, झूठे हो और अब तुमने बहुत झूठ बोल लिया, रुको मैं अभी पुलिस को बुलाता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पर पुलिस की बात आई, ये जो Beggar था ये बेचारा डर गया। इसे लगा कि सचमुच पुलिस इसे पकड़ कर ले जाएगी अपने साथ और इसने तुरंत ही सारी जो झूठ इसने कही थी उसे एक्सेप्ट कर लिया। इस भिखारी ने स्क्वार्ट्सोव से कहा कि हाँ सर, आप सही कह रहे हैं, ये सच है कि मैंने झूठ कहा, ना मैं कोई स्टूडेंट हूँ ना ही कोई विलेज हेडमास्टर हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं एक गरीब भिखारी हूँ और मुझे जो पैसे चाहिए वो मुझे कैसे मिलेंगे। सच तो ये है कि मैं एक रशियन कॉयर में, एक म्यूज़िकल ग्रुप में काम करता था, जहाँ से मुझे मेरी शराब पीने की लत के कारण निकाल दिया गया। मैं एक ड्रंकर्ड हूँ, बहुत शराब पीता हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे जॉब से निकाल दिया। लेकिन अगर मैं ये बात कहकर भीख मांगूंगा तो क्या कोई मुझे पैसे देगा? और अगर मुझे पैसे नहीं मिले तो क्या होगा, मैं भूख से मर जाऊंगा और ठंड में यहीं जम जाऊंगा। तो आप ही बताइए कि मैं क्या करूं। अब स्क्वार्ट्सोव ये बातें सुनकर गुस्सा जाता है और कहता है कि क्या करूं, क्या करोगे तुम, काम करो, तुम्हारा काम करने से ही तुम्हें कुछ पैसे मिल सकते हैं ना। तो इस पर वो Beggar कहता है कि काम, ये तो मुझे पता है कि मुझे काम करना चाहिए, लेकिन मुझे काम देगा कौन, मेरे जैसे इंसान को कौन काम देगा। तो इस पर स्क्वार्ट्सोव कहते हैं कि बकवास मत करो, तुम्हारे जैसे लोगों को मैं अच्छे से जानता हूँ, तुम सभी तो मेहनत करना ही नहीं चाहते हो, चाहते ही नहीं हो कि कुछ मेहनत करो, अच्छी ज़िंदगी जियो, बड़ा मज़ा आता है तुम्हें यूँ भीख मांगने में और शराब पीने में। तो इस पर वो Beggar कहता है कि नहीं सर, ऐसा नहीं है, मैं काम करूँगा लेकिन कोई मुझे काम दे तो सही। तो इस पर ये जो स्क्वार्ट्सोव है ये कहता है कि ठीक है, अगर तुम्हें काम करना है तो मैं तुम्हें काम दूंगा, लेकिन वो मैनुअल लेबर होगा, यानी तुम्हें अपने शरीर का इस्तेमाल, अपनी ताकत का इस्तेमाल करना होगा। ये बताओ कि क्या तुम मेरे लिए लकड़ियाँ काटोगे?
तो इस पर ये Beggar, यूँ तो वैसे ये Beggar बहुत ही कमज़ोर टाइप का था और इसके पास कोई काम था नहीं, तो उसने कहा कि मैं काट तो दूंगा, लेकिन मुझे ये बताइए कि आप मुझसे क्यों कटवाना चाहते हैं? मैं बेचारा कमज़ोर सा और आपको मार्केट में बहुत सारे अच्छे वुड चॉपर्स मिल जाएंगे जो ये काम बेहतर कर सकते हैं, तो आप मुझसे क्यों कह रहे हैं? अब इस पर ये जो स्क्वार्ट्सोव है ये कहता है कि शुरू कर दिया ना तुमने, फिर से बहाना बनाने लगे कि नहीं ये काम नहीं करना है, तुम्हें काटोगे या नहीं काटोगे ये मुझे बताओ। तो इस पर ये Beggar कहता है कि ठीक है सर, मैं काट दूंगा, आपका काम मैं कर दूंगा। तो इस पर ये स्क्वार्ट्सोव बोलता है कि हाँ हाँ देखेंगे, और उसे अपने साथ अपने घर, अपने किचन के अंदर ले जाता है। वहाँ किचन पहुंचकर वो अपनी कुक, जिसका नाम था ओल्गा, उसे बुलाता है और कहता है कि इस जेंटलमैन को अपने साथ ले जाओ शेड में और वहाँ पर जो लकड़ियाँ हैं इसे दे दो, ये उन लकड़ियों को काट देगा। अब ये जो Beggar है ये कुछ समझ नहीं पाता, कुछ कह नहीं पाता, चुपचाप से उस कुक के पीछे जाना शुरू कर देता है। और ये जो स्क्वार्ट्सोव हैं ये अपनी किचन की खिड़की से इन दोनों को देख रहे हैं। ये देखते हैं कि ये जो ओल्गा जो इसकी कुक है ये कैसे इस Beggar को बहुत ही गुस्से से देखती है और उसकी तरफ एक कुल्हाड़ी फेंकती है और उससे कहती है कि चलो लकड़ियाँ काटना शुरू कर दो। और साथ ही कह सकते हैं कि उसका मजाक उड़ा रही है या उसे डांट रही है कि ये तुम कैसी ज़िंदगी जीते हो, कैसे अजीब से लग रहे हो, चलो काम करो। इस तरह से ओल्गा जो थी वो इस Beggar को डांट रही थी। अब ये जो Beggar था बेचारा बहुत कमज़ोर था, शराब पी पी कर वैसे ही इसकी शरीर में कोई ताकत नहीं था, ऊपर से ये भीख मांगा करता था तो ज़्यादा इसके शरीर में ताकत नहीं था और लकड़ियाँ काटने में बहुत मेहनत लगती है। तो उसने फिर भी अपनी पूरी कोशिश की, उसने एक लकड़ी का टुकड़ा उठाया, एक लॉग उठाया, अपने पैरों के बीच में फंसाया और उस पर कुल्हाड़ी जो एक्स उसे मिली थी उसे काटने की कोशिश की। लेकिन ये जो लॉग था ये बार बार उसके पैरों से फिसल जाता था और वो दोबारा से उस लॉग को पकड़ कर लाता था। यहाँ से स्क्वार्ट्सोव अपने किचन की खिड़की से सब देख रहा था और उसे लग रहा था कि आखिर मैं ये क्या कर रहा हूँ, इतना गरीब इंसान है, बिल्कुल ताकत नहीं है इसे और इतना मुश्किल काम मैंने इसे दे दिया, लेकिन अब छोड़ो, देखते हैं क्या होता है, करने दो, इसी की भलाई है इसमें। इस तरह से एक घंटा बीत गया और ओल्गा जो थी वो वापस आई और उसने कहा कि उस Beggar ने सारी लकड़ियाँ काट दी है। अब सुनकर इस बात को स्क्वार्ट्सोव को थोड़ा अजीब लगा, पर उसने कहा कि अच्छी बात है, उसने ऐसा किया तो एक काम करो, उसे एक रूबल दे दो और उससे कहो कि अगर वो चाहे तो हर महीने की पहली तारीख को यहाँ आ सकता है और लकड़ियाँ काट सकता है, और जब भी वो यहाँ आएगा उसे कोई ना कोई काम ज़रूर मिल जाएगा।
और इस तरह से यहाँ पर एक सीक्वेंस, एक सीरीज़ शुरू हो गई। हर महीने की पहली तारीख को ये Beggar वहाँ आता और थोड़े पैसे कमाता, लकड़ियाँ काटता। कभी-कभी वो और पहले आ जाया करता था और घर के कुछ और काम कर देता था, जैसे बर्फ़ हटा दिया करता था या शेड की सफाई कर देता था। इस तरह के कामों से क्या होता था, उसे थोड़े पैसे मिल जाते थे। और एक बार तो स्क्वार्ट्सोव का एक पुराना ट्राउज़र भी मिल गया। अब इस तरह से काफ़ी दिन चले और एक दिन क्या हुआ, स्क्वार्ट्सोव को अपना घर शिफ्ट करना पड़ा। तो उसने दोबारा से उस Beggar को बुलाया ताकि घर के सामान शिफ्ट करने में, ट्रक पर चढ़ाने में वो Beggar उनकी हेल्प कर दे। अब ये जो Beggar था, उस दिन ये बड़ा उदास था, इसने शराब भी नहीं पी थी और बहुत दिक्कत हो रही थी इसे कोई भी सामान को उठाने में। जो भी मूवर्स, जितने भी आदमी थे जो मदद कर रहे थे, वो सब इस Beggar पर हंस रहे थे कि ये तो कुछ कर ही नहीं पा रहा। फिर भी उससे जितना बन पड़ा उसने किया। जब सारे काम हो गए तो स्क्वार्ट्सोव ने उसे बुलाया, उस Beggar को, और कहा कि मैं देख रहा हूँ कि तुम पर मेरी बातों का बहुत इफ़ेक्ट हुआ है। मैंने तुम्हें डांटा था, कहा था कि मेहनत करो, और मैं देख रहा हूँ कि तुम मेहनत कर रहे हो, तुमने शराब तक नहीं पी है। अच्छा ये बताओ कि तुम्हारा नाम क्या है? तो इस पर ये Beggar जवाब देता है कि मेरा नाम लुश्कोव है। और ये जो स्क्वार्ट्सोव है, ये इस लुश्कोव को कहता है कि तुमने बहुत मेहनत की है और मैं चाहता हूँ कि तुम ये मेहनत करते रहो, तो तुम ये बताओ कि क्या तुम्हें लिखना आता है? तो वो कहता है कि जी सर, मुझे लिखना आता है। तो इस पर ये जो स्क्वार्ट्सोव है वो इस Beggar को, इस लुश्कोव को एक लेटर देता है और कहता है कि इस लेटर में मेरे एक फ्रेंड का एड्रेस है, तो वहाँ चले जाओ, उसे ये लेटर दो और वो क्या करेगा, तुम्हें कॉपी करने का काम दे देगा, यानी जो नोट्स या आर्टिकल्स को कॉपी किया जाता है वो काम तुम्हें दे देगा। तुम वहाँ चले जाओ, मेहनत करो और दोबारा कभी शराब मत पीना। ऐसा कहकर उन्होंने लुश्कोव की पीठ को थपथपाया और फिर हाथ मिलाया और इसके बाद दोनों अपने अलग-अलग रास्ते पर चले गए। अब यहाँ पर बताया जाता है कि इस बात को दो साल गुजर गए। दो साल तक इस स्क्वार्ट्सोव ने उस Beggar को, लुश्कोव को देखा नहीं। फिर एक दिन की बात है, वो एक थिएटर गए थे और टिकट ऑफिस में एक टिकट खरीद रहे थे उस थिएटर का, कि तभी वहाँ पर उन्होंने एक छोटे से आदमी को देखा जिसने लैम्ब स्किन कॉलर पहना हुआ था और साथ ही एक कैट स्किन की कैप पहनी हुई थी। और वो आदमी क्या कर रहा था, एक गैलरी वाली टिकट खरीद रहा था उस थिएटर की। तो उसे देखते ही स्क्वार्ट्सोव उसे पहचान गए और उन्होंने कहा, लुश्कोव, क्या ये तुम हो? अरे मुझे तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई, कैसे हो तुम? तो इस पर लुश्कोव जवाब देता है कि सर मैं बहुत अच्छा हूँ, मैं एक नोटरी के ऑफिस में काम करता हूँ और अब मैं थर्टी फाइव रूबल्स कमाता हूँ। यानी कभी वो एक भिखारी था और अभी वो थर्टी फाइव रूबल्स कमा रहा था।
इस पर स्कोर्टसोफ कहता है कि मैं बहुत खुश हुआ, बहुत अच्छी बात है तुम इतने पैसे कमा रहे हो, मुझे सुनकर बहुत खुशी हुई। फिर कहता है कि लुश्कोव, क्या तुम जानते हो तुम एक तरह से मेरे गॉडसन हो, मैंने ही तुम्हें सही रास्ता दिखाया। तुम्हें याद है एक समय था जब तुम मुझसे भीख मांग रहे थे झूठ कहकर, और फिर मैंने तुम्हें डांटा, तुम्हें काम दिया, और देखो आज तुम कहाँ से कहाँ पहुँच गए। मैंने आखिर तुम्हारी ज़िंदगी संवार दी है ना। तो इस पर लुश्कोव कहता है कि हाँ सर, मैं कैसे भूल सकता हूँ, आपने मुझे कितनी हेल्प की, कितना काम दिया, और सिर्फ आपने ही नहीं, आपकी जो कुक थी ओल्गा, उसने भी मेरी बहुत मदद की। सच कहूँ तो उस ओल्गा ने मेरी ज़िंदगी बचाई है। अब इस पर ये जो स्क्वार्टसोव था, इसने कहा कि वो कैसे? तो लुश्कोव कहता है कि सर आपको पता नहीं होगा, लेकिन जब भी मैं आपके घर आता था लकड़ियाँ काटने के लिए तो वो मुझे डांटने लगती थी और कहती थी कि तुम कैसे शराबी हो, ये तुमने अपनी क्या हाल करके रखी है, मौत क्यों नहीं आती है तुम्हें, तुम्हारी ये ज़िंदगी क्यों ना ख़त्म हो जाए। और वो मेरे लिए रोती थी सर। लेकिन फिर वो जब वो देखती थी कि मुझसे लकड़ियाँ नहीं काटी जा रही, वो मेरे लिए बहुत टफ हैं, तो वो मेरा सारा काम कर देती थी। यानी वो मेरे लिए लकड़ियाँ काट देती थी, मुझे डांटती भी थी और मेरे लिए आंसू भी बहाती थी। और जब मैं ये देखता था तो मुझे अंदर से फील होता था, मेरे दिल में ये फीलिंग आती थी कि कोई अनजान मेरे लिए इस तरह से रो रहा है तो मुझे अपने जीने की हैबिट्स को सुधारना चाहिए। और उसी की वजह से मैंने एक कसम खाई कि मैं खुद को सुधारूंगा। और देखिए सर, मैं भूला नहीं हूँ, आज मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गया हूँ। तो इसलिए मुझे सुधारने में ओल्गा का बहुत बड़ा हाथ है। और उसी समय क्या होता है, उस गैलरी की, उस थिएटर की घंटी बजती है, शो शुरू होने वाला रहता है और ये दोनों अलग हो जाते हैं, थिएटर के अंदर चले जाते हैं। यानी सिंपली यहाँ स्टोरी में ये बताया गया है कि कैसे थोड़ी सी मदद से लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। लेकिन एक और पॉइंट यहाँ पर नोटिस करने वाली है और वो ये है कि अगर आप कभी किसी की भलाई करते हैं, किसी के लिए कुछ अच्छा करते हैं, तो वो जताने की कोशिश मत करिए। अच्छाई जो है वो हमेशा घूम कर वापस आती ही है, ये एक प्रूवन बात है। इसलिए दूसरों की मदद कीजिए, लेकिन बदले में कुछ एक्सपेक्ट मत कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये थी Anton Chekhov की शॉर्ट स्टोरी The Beggar. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।